Welcome back to your YouTube channel Captain P Kumar. आज जो बड़ा एक्साइटिंग टॉपिक है, जो सवाल किया है एंड बच्चे की क्वेरी थी कि पूरे यूट्यूब पर इसके रिगार्डिंग किसी ने वीडियो नहीं बनाया है। So don't worry, I am here to help you. And जो आपका क्वेश्चन था how to become a pilot after 10th, अब इसके लिए बहुत सारे लोग मना करेंगे, बहुत सारे लोग ऑब्जेक्शन करेंगे, लेकिन आ, मतलब मेरे मन में भी एक ये सवाल है कि जब 10th के बाद सभी के कोर्सेज चल रहे हैं, मेडिकल के कोर्सेज चल रहे हैं, नीट के कोर्सेज चल रहे हैं और प्रोफेशन के कोर्सेज चल रहे हैं, तो क्यों ना हम अपनी पायलट ट्रेनिंग को, अपनी पायलट जर्नी को 10th के बाद ही शुरू कर सकते हैं। क्योंकि आप जो है पायलट बनने के लिए मिनिमम एज आपकी 16 इयर्स है, तो 16 साल से आप फ्लाइंग भी शुरू कर सकते हो। वो ठीक है कि आप एग्ज़ाम अपेयर करने के लिए आपको 12th पास करना ज़रूरी है, लेकिन 10th के बाद आप एक फाउंडेशन कोर्स की शुरुआत कर सकते हो, आप अपने बेसिक्स वीकली क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। उससे क्या होता है कि आपका सब्जेक्ट इतना स्ट्रांग हो जाता है कि किसी भी बच्चे को जो 12th से पहले हम 10th में ही जो ज्वाइन कराते हैं इंजीनियरिंग का, मेडिकल का या किसी और स्ट्रीम का, वो हम किस लिए ज्वाइन कराना चाहते हैं? हम सिर्फ इसलिए ज्वाइन कराना चाहते हैं जिससे बच्चा धीरे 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 अपने बेसिक्स को और अपनी जो नींव है उसको मजबूत कर सके। तो पायलट के लिए भी हम ये प्लान कर सकते हैं। जब बाहर हो रहा है, अदर देन इंडिया, बाकी के कंट्रीज में हो रहा है, तो हम हिंदुस्तान में क्यों नहीं कर सकते? तो डेफिनेटली हम 10th के बाद भी अपनी पायलट जर्नी को प्लान कर सकते हैं। तो 10th के बाद आप क्या-क्या कर सकते हो वो मैं बताना चाहूंगा। नंबर 1, आप क्लास 2 मेडिकल कभी भी करवा सकते हो, उसके लिए किसी भी तरीके की कोई रुकावट नहीं है, कोई एज लिमिट नहीं है। अगर आपने 10th कर लिया है तो you can go through your class 2 medical which is very very important. और जब आपका क्लास 2 मेडिकल असेसमेंट आ जाता है तो आप अपना क्लास 1 मेडिकल के लिए भी आप अपीयर हो सकते हो, जिससे आपको यह पता पड़ जाएगा कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है भाई मेरे को। क्योंकि कोई भी पायलट जर्नी, किसी भी तरीके की पायलट ट्रेनिंग को स्टार्ट करने के लिए आपको फिजिकली फिट होना, मेडिकली फिट होना बहुत जरूरी हो जाता है। अब ये हो गया आपका मेडिकल वाला डिपार्टमेंट। उसके बाद जैसे 12th के बाद आप अगर जैसे कि 10th में वीकली क्लासेस आप लेते रहते हो, वीकली क्लासेस के बाद आप अपनी बेसिक नॉलेज 2 साल में इतनी इकट्ठी हो जाएगी आपके पास कि 12th के बाद जब आप अपनी Ground Classes ज्वाइन करोगे जो डीजीसीए की हैं, तो आपको बिल्कुल इजी लगेंगी और एक ही बार में आपके डीजीसीए के एग्जाम्स क्लियर हो जाएंगे। तब तक हम कुछ फ्लाइंग एक्सपीरियंस भी ले सकते हैं, क्योंकि हम फ्लाइंग तो 16 साल से ही शुरू कर सकते हैं। अब वो घंटे एक समय था जब आपकी फ्लाइंग पांच साल के अंदर ही होनी चाहिए थी सीपीएल की, लेकिन आज हम कभी भी आई मीन जो हम फ्लाइंग कर लेते हैं वो हमारी लाइफ टाइम वैलिड होती है, तो उसकी भी कोई टेंशन नहीं है। हम थोड़ी थोड़ी फ्लाइंग प्लान कर सकते हैं और टेंथ से पहले ही हम 25 से 30 घंटे या उससे ज़्यादा हम कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर हम मेडिकली फिट हैं और सारी चीज़ें हमारे दिमाग में क्लियर हैं तो उससे क्या होगा कि आप एग्ज़ाम से, एग्ज़ाम तो आप टेंथ के बाद दे पाओगे, लेकिन फ्लाइंग आप टेंथ से पहले कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसमें एक सवाल ये आता है कि लाइसेंस आपका टेंथ के बाद ही मिलेगा जब आप डीजी से एग्जाम्स क्लियर कर लोगे, लेकिन ये फ्लाइंग आपकी खराब नहीं जाएगी, ये फ्लाइंग भी एज इट इज कैलकुलेट हो जाती है। तो हम मेडिकल का प्लान कर सकते हैं, बेसिक क्लासेस का प्लान कर सकते हैं और हम फ्लाइंग का भी प्लान कर सकते हैं। तो बाय द टेंथ हम जब करेंगे तो टेंथ में तो हम एकदम ready to ready to launch pilot हैं। अब सिर्फ हमें पेपर क्लियर करने हैं, फ्लाइंग कंप्लीट करनी है, लाइसेंस लेना है and you are ready for flying. So I hope I have given you the answer of your query. लेकिन फिर भी अगर आपके जहान में कोई भी सवाल है तो बेझिझक आप नीचे कमेंट करिए, मेरे को आपका कनेक्ट हो जाइए आप इंस्टाग्राम पर। जितना भी जब भी मुझे समय मिलेगा मैं आपकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार हूं। Thank you so much, your Captain P Kumar, and welcome to the pilots community after 10th. I am very happy कि आपने ये सवाल किया। So wish you all the best and thank you so much. Take care.